Hello students, welcome to AffairsCloud. My name is Vikas Rana. Students, हम best of the best current affairs provide करते हैं। आप हमारी एप्लीकेशन कैरियर क्लाउड को जाके चेक कर सकते हैं, जहां पर आप इजीली आपको वेरियस कोर्सेज देखने को मिलेंगे, क्विजेज अटेम्प्ट करने को मिलेंगी, पीडीएफ्स मिलेंगी, जो कि आपकी प्रिपरेशन में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाली हैं। हमारा जो सेशन है, हमारा जो कोर्सेज है, ये क्यों टॉप नॉच रहते हैं? क्योंकि जो हमारी एप्लीकेशंस हैं, हम यहाँ को वेराइटी ऑफ क्वेश्चंस प्रोवाइड करते हैं, वेराइटी ऑफ नोट्स प्रोवाइड करते हैं, जहाँ पर आपको कॉन्टेंट मिलेगा both Hindi as well as English में। आपको क्या करना है, हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है गूगल ऐप स्टोर से, जो कि आप इजीली कैरियर्स क्लाउड के नाम से सर्च करके डाउनलोड कर सकते हैं। And once you have downloaded, आपको लॉगिन करना पड़ेगा with your Gmail ID. And login करने के बाद आपको हमारी जो भी कोर्सेज हैं वो यहाँ पर आपको सारे देखने को मिलेंगे। जो भी आपको क्विज अटेम्प्ट करनी है वो देखने को मिलेगी, आपको ई बुक्स मिलेंगी, यहाँ पर पाथ मिलेंगे आपको। एंड जैसे मैंने आपको बताया, हम डेली बेसिस पे, वीकली बेसिस पे और मंथली बेसिस पे करंट अफेयर्स अपलोड करते हैं, both in Hindi as well as English language. यहां पर आप देखेंगे जो डेली बेसिस पे आपको नोट्स प्रोवाइड किए जाएंगे, फिर आप यूट्यूब पे वीडियो देख सकते हैं, उसके बाद आप आके इस एप्लीकेशन पे क्विज अटेम्प्ट कर सकते हैं डेली बेसिस पे, जो कि बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाले है। सिमिलरली वीकली बेसिस पे भी आप ये करेंगे, जो करंट अफेयर्स हैं उसकी आपको पीडीएफ मिलेगी एंड आप क्विज अटेम्प्ट कर सकते हैं वीकली बेसिस पे भी, जो कि आपकी प्रिपरेशन को एक स्टेप आगे लेके जाएगा। एंड फिर ऐसे ही जो मंथली बेसिस पे आपको हंड्रेड क्वेश्चंस की इंपॉर्टेंट पीडीएफ मिलेगी, वो आप रिविजन के लिए एक बहुत अच्छा सोर्स रहेगा आप सभी स्टूडेंट्स के लिए जो गवर्नमेंट एग्जाम एस्पिरेंट्स हैं। इसी के साथ साथ आप देखेंगे हम बैंकिंग और इकोनॉमी के करंट अफेयर्स प्रोवाइड करते हैं आपको, हम state wise current affairs provide करते हैं, चाहे वो उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, त्रिपुरा, तेलंगाना, कोई भी स्टेट हो। नॉट जस्ट दिस फ्रेंड्स, इसी के साथ साथ देखेंगे हम आपको टॉपिक वाइज करंट अफेयर्स भी प्रोवाइड करते हैं और ये टॉपिक्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। टॉपिक्स देखें तो जैसे important days, national affairs, international affairs, sports, defence, science and technology, apps and web portals, name the topic और आपको उस टॉपिक के यहाँ पे करंट अफेयर्स देखने को मिलेंगे। जो भी गवर्नमेंट स्कीम्स लॉन्च की जाती हैं, जो भी एमओयू साइंस किए जाते हैं, जो भी इंडेक्सेस एंड रिपोर्ट्स आती हैं, वो सारी हमारे द्वारा कवर की जाती हैं, ताकि स्टूडेंट को one of the best experience मिल सके करंट अफेयर्स का और उनको इधर उधर ढूंढना ना पड़े कॉन्टेंट, जहां पर हम आपको सारा कॉन्टेंट एक ही जगह पे प्रोवाइड करा देते हैं। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में 2 फरवरी के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स डिस्कस करेंगे। ये सेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा आप सभी के लिए, तो एंड तक बने रहिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। एज यूजुअल पहले रिवीजन से चलेंगे और जो भी दोस्त हमारे साथ नए जुड़ रहे हैं उनके लिए एक सजेशन, नोट्स ज़रूर बनाइएगा। तो चलिए स्टार्ट करें। सबसे पहले हम बात करेंगे प्यूमा की। प्यूमा हमें पता है एक स्पोर्ट्स वियर ब्रांड है, ठीक। प्यूमा इंडिया ने अभी recently Indian women cricketer Harmanpreet को आप यहाँ पे पिक्चर में देख सकते हैं, इनको ब्रांड एम्बेसडर घोषित करा है, ठीक। हरमनप्रीत कौर की बात करें तो ये कैप्टन है इंडियन वीमेंस क्रिकेट टीम की और इनको अभी प्यूमा के द्वारा ब्रांड एम्बेसडर घोषित करा गया है। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं इन्फीबीम की। इन्फीबीम अभी रिसेंटली इन्फीबीम अवेन्यूज, इन्फीबीम अवेन्यूज ये वो पहला पेमेंट प्लेटफॉर्म बन गया है जहां पर आपका रिटेल सीबीडीसी ट्रांजैक्शंस को कवर किया जाएगा। अब जैसे आपका हम जानते हैं कि जो आपकी सीबीडीसी होता है, central bank digital currency, e rupee निकाली गई थी, ये भी आपकी दो सेगमेंट में, एक रिटेल सेगमेंट में पहले निकाली गई और फिर पहले होलसेल सेगमेंट में निकाली गई, फिर रिटेल सेगमेंट में निकाली गई थी, पायलट बेसिस पे निकाली गई थी। याद रखेंगे इन सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसीज को प्रोसेस करने के लिए इनकी ट्रांजैक्शंस को इन्फीबीम प्लेटफॉर्म को चूज़ किया गया है। ठीक है, इन्फीबीम अवेयरनेस को as a plat-, payment platform choose किया गया है। नेक्स्ट आ जाते हैं मरकम इंडिया रिसर्च की। इन्हीं के द्वारा अभी एक रिपोर्ट रिलीज़ की गई मरकम इंडिया रिसर्च के द्वारा, जिसमें बताया गया कि जो इंडिया की सोलर मॉड्यूल मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी है वो 95 गीगावाट तक पहुंच जाएगी बाय 2025। और इसी के लिए अगर हम बात करें तो इनकी जो इंडिया की एग्जिस्टिंग प्रोडक्शन कैपेबिलिटी है सोलर पैनल्स की, वो बढ़कर सेवन टू एट टाइम्स होने वाली है आने वाले 2024 में। ठीक, next F I H Odisha hockey men's world cup की अगर हम मैं बात करूं 2023 के लिए, हम जानते हैं कहां पर हुआ था, इंडिया में हुआ था, ओडिशा में हुआ था। ओडिशा में कहां पर? भुवनेश्वर एंड राउरकेला में हुआ था। किसने जीता इस वर्ल्ड कप को? जर्मनी ने जीता। जर्मनी ने जीता कितनी बार? तीसरी बार ये जीता, 2002 में जीता, 2006 में जीता और अब 2023 में फिर से जीता। बेल्जियम को फाइनल्स में हराकर जर्मनी के द्वारा ये टाइटल जीता गया है। नेक्स्ट पे बात करें तो south Africa, south Africa host करेगा फिफ्टींथ एडिशन ऑफ ब्रिक्स को। कहां पर? डरबन में। कब? अगस्त 2023 में। ठीक है, अगस्त 2023 में South Africa fifteenth edition of BRICS को होस्ट करेगा। ब्रिक्स की बात करें तो Brazil, Russia, India, China and South Africa. Next, next हम बात करते हैं सबसे पहले स्टेम की। स्टेम क्या होता है? Science and technology, engineering and mathematics. So STEM field में, इन फील्ड्स में, साइंस की फील्ड में, टेक्नोलॉजी में, मैथमेटिक्स में बच्चे बढ़ चढ़ के पार्टिसिपेट करें और इसमें बच्चों के पार्टिसिपेशन को बढ़ाने के लिए एजुकेशन प्रोग्राम लॉन्च किया गया है एशिया में, स्टेम एजुकेशन प्रोग्राम। कहाँ पे? एशिया में लॉन्च किया गया। किसके द्वारा? यूनेस्को एंड सॉल्वे के द्वारा। यूनेस्को का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? पेरिस, फ्रांस में। और हम जानते हैं पेरिस में ही आपके ओलंपिक गेम्स होंगे 2024 के।
फिर आ जाता है इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल। ये इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल 2022 का कहाँ पर हुआ था? भोपाल, मध्य प्रदेश में हुआ अभी रिसेंटली। 21 से लेके 24 जनवरी के बीच में ये आपका आई I S F हुआ, जिसको हम इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल कहते हैं। फिर याद रखना है यही आपका एट्थ एडिशन था इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल का, जो कि भोपाल में हुआ था। फिर इसके साथ साथ ये भी याद रखना है ये किस इंस्टीट्यूट या किस लोकेशन पे हुआ, मौलाना आज़ाद नेशनल इंस्टीट्यूट टेक्नोलॉजी, जो कि भोपाल मध्य प्रदेश में है। वहाँ पर हमें हमारा आठवां edition of India international science festival देखने को मिला। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करते हैं प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार की। प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार president of India Draupadi Murmu ma'am के द्वारा ये अवार्ड्स को प्रेजेंट किया गया था। 11 लोगों को ये दिया गया, 11 में से 6 बॉयज़ थे, छः ग्यारह बच्चों को दिया गया, 6 बॉयज़ थे और 5 गर्ल्स थी। विज्ञान भवन में अवार्ड से सम्मानित किया गया था और न्यू दिल्ली में है ये।
फिर नेक्स्ट हम बात करते हैं वर्ड ऑफ द ईयर 2022 कौन सा है एज पर मेरियम वेबस्टर, वो रहेगा gas lighting. Next Rolls Royce के द्वारा first of its kind hydrogen powered jet engine को डेवलप किया गया। तो याद रखेंगे hydrogen powered first of its kind hydrogen powered jet engine किसके द्वारा डेवलप किया गया? रॉयल्स रॉयस के द्वारा। ठीक है, फिर आ जाते हैं सेबी। सेबी ने अभी रिसेंटली सुंदर रमन रामामूर्ति को MD and chief executive officer appoint किया है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का। तो आई रिपीट, किन के द्वारा अप्रूव किया गया? सेबी के द्वारा। किन को? सुंदर रमन रामामूर्ति को। किस लिए? एमडी एंड सीईओ के लिए। किसका? बीएसई का। अभी एक सर्वे लॉन्च किया गया था जो कि है all India survey on higher education. ये जो सर्वे था ये आपका इलेवेंथ एडिशन का एनुअल सर्वे है एंड पहला सर्वे है जिसमें जो डाटा यूज़ किया गया है ना वो ऑनलाइन डाटा यूज़ किया गया है टू डू दिस सर्वे। तो ये आपका ग्यारहवां एनुअल सर्वे है और पहला ऐसा सर्वे है जिसमें डिजिटल डाटा को यूज़ किया गया। इस डाटा में बताया गया कि जो हमारे हायर एजुकेशन में एनरोलमेंट है ना वो 4.14 करोड़ है एंड ऐसा पहली बार हुआ है कि 4 करोड़ का मार्क यहाँ पे क्रॉस किया गया है बाय इंडियंस। फिर यहीं पे अगर मैं यूनिवर्सिटीज़ की, कॉलेजेस की बात करूँ, यूनिवर्सिटीज़ की बात करूँ तो पिछले 2020-21 और ये 20-21 का डाटा है, तो 19-20 के हिसाब से और 2020-21 में हम कंपेयर करें तो 70 नई यूनिवर्सिटीज़ हमें खोल के देखने को मिली। और अब जो total number of data mark है वो कितना है यूनिवर्सिटीज़ का, वो है एक हज़ार एक सौ सत्रह, ठीक है, 1117 आपकी टोटल हमें यूनिवर्सिटीज़, 1113 हमें टोटल यूनिवर्सिटीज़ देखने को मिलती हैं by and up from 70 universities. Next पे आते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं new act remaining India International renaming India International Arbitration Centre comes into force. देखो पहले इसका नाम था New Delhi International Arbitration Centre, इसका नाम चेंज करके क्या कर दिया है, इंडिया इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन सेंटर। ठीक, तो ये आपको डायरेक्टली याद रखना है। This information for the same provide किया गया था Ministry of Law and Justice के द्वारा, एंड इसने अमेंड किया है New Delhi International Arbitration Centre Act 2019 को। ठीक है, चलिए इसके साथ साथ याद रखेंगे जो ये एक्ट है ना, अलाउ करता है सेंट्रल गवर्नमेंट को to for providing to remove any difficulties in implementing the act up to 2 years from the date of commencement, और इस एक्ट को एक्सटेंड कर दिया गया है this period to 5 years. Next, next important news है फ्रेंड्स, ये जो डाटा रिलीज किया गया है I I R F। I I R F होता है आपका इंडिया इंस्टीट्यूशनल रैंकिंग फ्रेमवर्क, 2023 का ये डाटा रिलीज किया गया और इसमें बताया गया आई I am Ahmedabad जो कि गुजरात में है वो one of the best institute है एमबीए करने के लिए इंडिया में। ठीक है, ये इंडिया की बात कर रहे हैं, इंडिया इंस्टीट्यूशनल रैंकिंग फ्रेमवर्क की बात कर रहे हैं। ठीक है, तो याद रखेंगे ये आई I am Ahmedabad जो कि गुजरात में है, ये टॉप इंस्टीट्यूट निकल के आया है, गवर्नमेंट कॉलेज निकल के आया है in India in terms of pursuing MBA course. ठीक, इसके बाद फिर I I M Bangalore, I I M Kolkata आ जाता है आपका। अगर यहीं पे अगर मैं प्राइवेट कॉलेजेस की बात करूं तो याद रखेंगे Xavier Labour Relation Institute X L R I, that is your Xavier Labour Relations Institute, ये फर्स्ट रैंक पे आता है अमंग प्राइवेट कॉलेजेस। ठीक, अगर आई I R F की बात की जाए, यहाँ पे जो ये डाटा ये जो डाटा प्रेजेंट किया जाता है ना, प्रिपेयर किया जाता है, पब्लिश किया जाता है, तो ये एजुकेशन पोस्ट मंथली मैगजीन होती है, उसके द्वारा प्रो-, प्रोवाइड किया जाता है। और सिंस 2022 से ये आपकी education post monthly magazine in work है। मूविंग ऑन, नेक्स्ट बात करते हैं United Nation World Economic Situation and Prospectus 2023 report के बारे में। यहाँ पे बताया गया, ये रिपोर्ट रिलीज की गई और इसमें बताया गया कि जो इंडिया की जीडीपी ग्रोथ रेट रहेगी उसमें हम देख रहे हैं 20 बेसिस पॉइंट का रिडक्शन। तो अब इंडिया 5.8% यहाँ पे ग्रो करने की बात की गई एज पर दिस डाटा जो कि रिलीज किया गया। और इसमें बोला गया कि जो फिस्कल ईयर 23 और 24 की ग्रोथ फॉरकास्ट है वो अनचेंज रखी गई है इंडिया के लिए फॉर एट 6%। ठीक है, फिर इसी के साथ साथ याद रखेंगे ये जो डाटा है किसके द्वारा रिलीज़ किया गया है, अनडेसा के द्वारा इसको रिलीज़ किया गया था, जो कि है United Nations Department of Economic and Social Affairs and UNCTAD के द्वारा ये डाटा को रिलीज़ करा गया। इसी के साथ साथ देखेंगे जो अनएम्प्लॉयमेंट है इंडिया में वो कहीं ना कहीं 4 ईयर लो पे हमें देखने को मिल रही है, जो कि है 6.4% इन 2022। फिर हम यहीं पे देखते हैं जो वीमेन की हमें यंग वीमेन है in specially in the rural areas, वहाँ पर हम देख रहे हैं जो यंग वीमेन है और जो अनएम्प्लॉयमेंट है उनका भी डाटा कहीं ना कहीं बढ़ता हुआ हमें दिख रहा है। ठीक, फिर इसी के साथ साथ अगर हम बात करें जो ग्लोबल इकोनॉमिक ग्रोथ है ये स्लो डाउन कर जाएगी टू 1.9% इन 2023 और ये हमें लोएस्ट देखने को मिलेगा ever since in the history. फिर यहीं पे हम देखेंगे जो ग्लोबल ट्रेड है ये कॉन्ट्रैक्ट कर जाएगा बाय ऑलमोस्ट 0.4% इन 2023। बट कहीं ना कहीं हमें देखने को मिल रहा है देयर इज़ अ चांस कि हम high recession, heavy recession face ना करें, क्योंकि अब हम देख रहे हैं जो चाइना है वो भी कहीं ना कहीं बैक ऑन ट्रैक है, ग्रो कर रहा है, लेकिन इंडिया के लिए कहीं ना कहीं एक दिक्कत की बात हो सकती है, क्योंकि अभी जो अडानी की एक रिपोर्ट सामने आई है जिसकी वजह से अडानी के stock almost more than 20% से ज़्यादा ड्रॉप कर गए हैं and they are saying that almost 80 to 90% आपके अडानी के स्टॉक नीचे ड्रॉप करेंगे। But on the other hand आप देखें तो अभी सऊदी अरेबिया की कंपनी के साथ ही एक पोर्ट से रिलेटेड यहाँ पे डील साइन की गई worth 400 million dollars by Adani group. तो हम देखते हैं आगे ये क्या सिचुएशन रहती है, इससे बहुत बड़ा इम्पैक्ट पड़ सकता है, क्योंकि अगर पता लगता है कि जैसे अडानी ने भी डिफ़ॉल्ट किया है, जैसे बाकी हमारे बड़े-बड़े बिजनेसमैन इंडिया को चूना लगा के कोई किस कंट्री में है कोई किस कंट्री में, अगर वही सेम सिचुएशन होती है तो आप देखेंगे इंडिया की इकोनॉमी पे बहुत बड़ा एक इम्पैक्ट पड़ सकता है। नेक्स्ट आ जाता है G R S E and Rolls Royce. G R S E and Rolls Royce Solutions ने एक एम ओ यू साइन किया to manufacture Rolls Royce marine engines in India. Rolls Royce के मरीन इंजन्स को इंडिया में डेवलप करने के लिए under make in India initiative, ताकि इंडिया में ही प्रोडक्ट को बनाया जाए और इंडिया के प्रोडक्ट के जो मैन्युफैक्चरर्स हैं उनको बढ़ाया जा सके। अब देखो इन दी एंड गोल क्या होता है कि हमें प्रोडक्ट चाहिए। अब वो प्रोडक्ट इंडिया बना रहा है या वो प्रोडक्ट इन मुंबई से आ रहा है या वो रशिया से आ रहा है, it doesn't matter. Main aim क्या है कि हमारा जो प्रोडक्ट होना चाहिए वो क्वालिटी के हिसाब से होना चाहिए, गुड क्वालिटी का होना चाहिए, और हम चाहते हैं उस प्रोडक्ट को इंडिया में ही बनाए ताकि इंडिया के मैन्युफैक्चरर्स को फ़ायदा हो और जो इंडिया का पैसा है वो इंडिया में ही रहे। ठीक, तो इसीलिए ये मेक इन इंडिया इनिशिएटिव को आगे लाया गया और इसीलिए G R S E and Rolls Royce Solutions ने एक एम ओ यू साइन किया ताकि रॉल्स रॉयस मरीन इंजन्स को डेवलप किया जा सके इंडिया में। ठीक है, under make in India initiative. यहीं पे अगर हम बात करें ये रहेगा आपका एम टी यू S four thousand marine engine रहेंगे ये M T U S four thousand marine engine जो ये डेवलप करने की बात की गई। यहीं पे देखें तो सेवन फोर्टी सिक्स से लेके forty three hundred kilowatt power output रहेगा इन इंजन्स का, जो कि काफ़ी रिलायबल है एंड ईजी टू मेंटेन रहेंगे। ठीक, चलिए इसी के साथ साथ याद रखेंगे अंडर दिस डील जो ट्रांसफ़र ऑफ टेक्नोलॉजी होगा, असेंबलिंग होगी, वो सारे आपके G R S C diesel engine plant पे होंगे जो कि रांची में है। यहीं पर आपका painting, component sourcing, engine assembly सारा समाधान रखा जाएगा। फिर अगर हम बात करें जी आर एस सी की, जी आर एस सी के चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर कौन है? P R Hari, and headquarter रहेगा कोलकाता वेस्ट बंगाल में, और 1884 में इसको एस्टेब्लिश करा गया था।
नेक्स्ट पे आ जाते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं U L P I N number की। बेसिकली जैसे आपके लैंड होते हैं ना, आप आधार कार्ड पे बेसिकली क्या होता है, बारह डिजिट का नंबर होता है और ईच इंडिविजुअल आधार कार्ड से एक व्यक्ति की पहचान होती है। ऐसे ही एक लैंड की पहचान के लिए ये U L P I N launch किया गया था, जो कि है unique land parcel identification number. Ladakh में इसको लॉन्च किया गया था। चौदह डिजिट का ये नंबर रहेगा, fourteen digit unique land parcel identification number. और किसके द्वारा लॉन्च किया गया? आर के माथुर, जो कि लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं लद्दाख के। तो दोस्तों ये तो हो गए हमारे इंपॉर्टेंट रिवीजन के लिए करंट अफेयर्स। अब आ जाते हैं आज के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स पे। चलिए चलते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे जी ट्वेंटी की। हम जानते हैं इंडिया के पास प्रेसिडेंसी रहेगी जी ट्वेंटी की एक फर्स्ट ऑफ दिसंबर 2022 से लेके 30 नवंबर तक 2023 तक आपकी इंडिया के पास जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी है। इंडिया की प्रेसिडेंसी हुई इंडिया के पास, फिर उन्होंने इंडिया ने क्या थीम दिया जी ट्वेंटी का, वो था वसुधैव कुटुंबकम। या अगर पूछा जाए क्या लोगो दिया, क्या किस पे बेस्ड रहेगी बेसिकली थीम पे, तो वसुधैव कुटुंबकम। फिर अब कहा जा रहा है कि जो पहली जी ट्वेंटी की international financial architecture working group meeting है, ये कहाँ पर होगी? यूनियन टेरिटरी ऑफ चंडीगढ़ में हमें ये ऑब्जर्व करने को मिलेगा। इसी के साथ साथ अगर पूछा जाए आपसे कि इस कमेटी को किसके द्वारा ऑर्गेनाइज कराया गया था, तो ministry of finance, RBI and याद रखेंगे दो को चेयर कंट्रीज थे यहाँ पर जो कि इंपॉर्टेंट है। वो कौन से दो चेयर कंट्रीज हैं? एक तो हो गया फ्रांस और दूसरा है साउथ कोरिया। ये बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, पूछा जा सकता है कि international financial architecture working group meeting जो कि अभी चंडीगढ़ में हुई, वहाँ पे कौन सी दो कंट्रीज यहाँ पे को चेयर थी, वो थी आपकी फ्रांस एंड साउथ कोरिया। ठीक, काफ़ी इंपॉर्टेंट। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं।
नेक्स्ट में हम बात करते हैं ऑस्ट्रेड एंड सीआईआई। सीआईआई क्या होता है? कन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री। और ऑस्ट्रेड क्या है? Australian trade and investment commission. तो Australian trade and investment commission and confederation of Indian industry, इन दोनों के बीच में भी एक एमओयू साइन किया गया। और ये जो एमओयू साइन किया गया था ना, ये टीवीईटी के लिए था। क्या है ये टीवीईटी? टीवीईटी है technical vocational education and training courses. TVET, technical vocational education and training courses. यहाँ पे बेसिकली क्या है, स्किलिंग की बात की गई है, स्किल्स प्रोवाइड कराने की बात की गई है जो आने वाली टेक्नोलॉजी होगी। जैसे हम बात करें आजकल जो मेन चल रहा है वो क्या है आपका आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, मशीन लर्निंग, आपका डाटा एनालिटिक्स पे बात चल रही है, डाटा बिग डाटा, ठीक है, डाटा साइंस पे बात चल रही है, क्लाउड कंप्यूटिंग की बात चल रही है। तो बेसिकली इन स्किल्स में बच्चों को आगे बढ़ाने के लिए, इन स्किल में उसको ट्रेनिंग देने के लिए, ताकि जो डिमांड है उसको फुलफिल किया जा सके, एज वेल एज जो ये स्किल्स एंड ट्रेनिंग प्रोवाइड की जाएगी, ये प्रोवाइड की जाएगी according to the industry standard in south, in Australia. Australia के हिसाब से जो मार्केट है, उनकी जो इंडस्ट्री स्टैंडर्ड्स हैं, उस हिसाब से यहाँ पे लोगों को ट्रेनिंग प्रोवाइड की जाएगी। जैसे साइबर सिक्योरिटी हो गया, सप्लाई चेन हो गया, वाटर मैनेजमेंट हो गया, रिन्यूएबल एनर्जी, लॉजिस्टिक्स। ऑलराइट, चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। अगर मैं सीआईआई की बात करूँ यहाँ पर, इस सीआईआई में प्रेसिडेंट कौन रहेंगे? संजीव बंसल। कब इनकॉर्पोरेट बना था ये? 1992 में। और हेडक्वार्टर कहाँ पे रहेगा? न्यू दिल्ली में। नेक्स्ट, नेक्स्ट बात करते हैं inaugural meeting of ICET. ICET क्या है आपका? काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। और ये आईसीईटी है आपका India initiative on critical and emerging technologies. अब हम जानते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल लेके चले इंडिया, इंडिया काफ़ी हैवीली इंपोर्ट करता था डिफेंस से रिलेटेड इक्विपमेंट्स फ्रॉम रशिया। और ये वर्ल्ड में सब लोग जानते हैं, इवन यूएस जानता है कि इंडिया की डिपेंडेंस थी रशिया पे in terms of defence equipment, defence procurement. तो इसी मोनोपोली को ब्रेक करने के लिए यूएस ने अभी क्या करा, एंड इवन हम जानते हैं अभी कि रशिया और जो यूक्रेन वॉर चल रही है इसमें इंडिया रशिया का कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली सपोर्टर है। And just to break that monopoly, India ने, यूएस ने अभी एक इनिशिएटिव लिया कि हम डिफेंस रिलेटेड इक्विपमेंट्स इवन टेक्नोलॉजी रिलेटेड इकोनॉ जो भी इक्विपमेंट्स होंगे, टेक्नोलॉजी होगी, हम उसको शेयर करेंगे इंडिया के साथ। इंडिया के लिए तो अच्छी बात है कि इंडिया को नई नई टेक्नोलॉजी, इमर्जिंग टेक्नोलॉजी का यहाँ पे सपोर्ट देखने को मिलेगा। और इसीलिए अभी recently US India initiative on critical and emerging technologies ये अभी फॉर्मली लॉन्च किया गया था। इंडिया के यहाँ पे जो रिप्रेजेंटेटिव थे वो थे national security adviser Ajit Doval ji. ठीक, काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे रखेंगे। और यहाँ पे आपका artificial intelligence, machine learning, cyber security, research and development, फिर सेमीकंडक्टर डेवलपमेंट की बात की जाएगी यहाँ पर। जो हम जानते हैं सेमीकंडक्टर डेवलपमेंट इंडिया में कहाँ पर हो रहा है सबसे ज़्यादा? गुजरात में हो रहा है। ठीक है, तो सेमीकंडक्टर डेवलपमेंट की यहाँ बात की जाएगी, रिन्यूएबल एनर्जी की यहाँ पे बात की जाएगी, ठीक, क्वांटम की यहाँ पे बात की जाएगी, स्पेस की बात की जाएगी। तो इन सभी चीज़ों पे मिलजुल के आगे बढ़ने की यहाँ पे बात की गई इंडिया एंड यूएस के द्वारा। नेक्स्ट नेक्स्ट बात करते हैं ट्राई शक्ति त्रिशिकारी प्रहार की। देखो सबसे पहले दो एक्सरसाइज होंगी यहाँ पर, एक तो है त्रिशिकारी प्रहार और दूसरी है पूर्वी आकाश। अगर मैं बात करूँ त्रिशिकारी प्रहार की, ये त्रिशिकारी प्रहार बेसिकली एक एक्सरसाइज है। त्रि मतलब तीन फोर्सेस का यहाँ पे पार्टिसिपेशन देखने को मिलेगा, central armed police forces, Indian army और इंडियन एयर फोर्स, इन सब ने यहाँ पे मिलकर पार्टिसिपेट किया इन द नॉर्थ बंगाल। तो ये हो गई आपकी त्राई फोर्सेस। फिर इसी के अलावा अगर अब मैं बात करूं, फिर आ जाती है हमारी पूर्वी आकाश। पूर्वी आकाश जो एक्सरसाइज है ना, ये इंडियन एयरफोर्स के द्वारा कंडक्ट कराई गई थी और ये कहाँ पर थी? नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में ये एक्सरसाइज कंडक्ट कराई गई थी। और दो साल बाद ये एक्सरसाइज हो रही है, क्यों? क्योंकि ये पर्टिकुलर पूर्वी एक्सरसाइज दो साल बाद हो रही है बिकॉज ऑफ कोविड नाइन्टीन। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं, इंडिया को अभी रिसेंटली थीम कंट्री के तौर पे इनविटेशन मिला है मैड्रिड इंटरनेशनल बुक फेयर का। मैड्रिड का है स्पेन में, ठीक है, स्पेन मैड्रिड में जो आपका इंटरनेशनल बुक फेयर होगा 2025 में, उसके लिए इंडिया को अभी रिसेंटली थीम कंट्री के तौर पे इनविटेशन मिला। ये जो अनाउंसमेंट की गई थी during an event held at Spain pavilion at the forty six international Kolkata book fair, जो कि अभी कोलकाता वेस्ट बंगाल में हो रहा है। ठीक है, इसके दौरान ही यहाँ पे ये अनाउंसमेंट की गई। नेक्स्ट आरबीआई, आरबीआई ने पार्शली रिलैक्स कर दिया restrictions on SBM bank India till fifteenth of March, और इन्होंने वी रामचंद्र को अपॉइंट किया है as the advisory committee member of SIFL and SEFL। दोनों चीज़ यहीं से याद रखेंगे कि कब तक एक्सटेंड कर दिया, 15 मार्च 2023 तक, और किन को अपॉइंट किया गया है as the advisory committee member, वो है रामचंद्र जी, वी रामचंद्र जी।
नेक्स्ट, नेक्स्ट आ जाता है मोबिक्यूल। मोबिक्यूल के द्वारा इंडिया का पहला, अ, इंडस्ट्री का पहला एसेट रीपोजेशन मॉड्यूल लॉन्च किया गया है फॉर बैंक्स एंड एनबीएफसी। किसके द्वारा? मोबिक्यूल के द्वारा लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे, former prime minister of India doctor Manmohan Singh की। ठीक है, डॉक्टर मनमोहन सिंह को अभी recently life time achievement award से सम्मानित करा गया है। अगर इन्हीं की यहाँ पर बात करें तो India UK, India UK achievers honour से सम्मानित किया जाता है किसी यूके इंडियन एलुमनाई को। और अभी रिसेंटली 2023 में 25 जनवरी 2023 को लंदन में former prime minister of India doctor Manmohan Singh को for his economic and political contribution जो इनकी लाइफ में इन्होंने दिया है उसके लिए ये लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से ऑनर किया गया है इनको। ठीक, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, इसको याद रखेंगे। अगर बात करें ये you, India UK achievers honour किसके द्वारा ऑर्गेनाइज कराया जाता है, तो national Indian students and alumni union UK, तो ये हो गया N I S A U UK, NISAU UK के द्वारा इसको कंडक्ट कराया जाता है। फिर याद रखेंगे इंडिया के अभी हम जानते हैं 75 साल हुए थे, तो इसी को ऑनर करने के लिए 75 यंग अचीवर्स को अभी यहाँ पे सम्मानित करा गया। ठीक, 8 outstanding achievers, 75 young achievers, 2 living legends and a life time achievement award यहाँ पे सम्मानित करा गया था। चलिए, अगर फिर डॉक्टर मनमोहन जी की बात करें तो इनका जन्म 1932 में हुआ था, पंजाब में हुआ था। ठीक, 26 सितंबर 1932। ऑलराइट, चलिए, और फिर 1971 में इन्होंने ज्वाइन किया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को as the economic advisory council, as an economic adviser in the ministry of commerce. Next, next बात करते हैं डीआरडीओ। डीआरडीओ के द्वारा अभी एक अनफरेबल एंटीना लॉन्च किया गया है फॉर स्पेस रडार। और देखो ये जो अनफरेबल एंटीना है ना, बेसिकली ये डीआरडीओ की एक लैब है उसके द्वारा डेवलप किया गया है। और लैब का नाम क्या है? एलआरडीई। इसकी फुल फॉर्म थोड़ी क्विक ट्रिकी सी रहेगी, याद रखेंगे, electronics and radar development establishment. I repeat, electronics and radar development establishment. ये एक आर्म है, एक लैब है किसकी? डीआरडीओ की, जो कि कहाँ पर है? बेंगलोर कर्नाटका में है। और इन्हीं के द्वारा अभी अनफरेबल रिफ्लेक्टर एंटीना को लॉन्च किया गया। ठीक, और ये जो आपका अनफरेबल रिफ्लेक्टिव एंटीना है ना, ये काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा in for ISRO as well as for military use.
ठीक है, अगर मैं एल आर डी ई की बात करूं, ये इन्वॉल्व था in the space borne imaging radar also. इन्होंने इलेक्ट्रॉनिक रडार सिस्टम्स को, एंटीनाज को, उनके मैकेनिज्म्स को सैटेलाइट्स पे इंस्टॉल किया और काफ़ी अलग से काम भी किया है। अगर एल आर डी की ही बात करूं तो डायरेक्टर रहेंगे पी राधाकृष्णा और इसकी लोकेशन क्या रहेगी, बेंगलोर कर्नाटका की। नेक्स्ट, नेक्स्ट आ जाता है एशियन वाटर बर्ड सेंसस। अभी recently Asian water bird census हमें देखने को मिला 2023 का, और यहाँ पर जो डाटा निकल के सामने आया वो क्या है, ये याद रखना है कि लद्दाख में 52 एविएशन स्पीशीज़ को ऑब्जर्व किया गया है। आई रिपीट, 52 एविएशन स्पीशीज़ को लद्दाख में ऑब्जर्व किया गया during the Asian water bird census जो कि 2023 में हुआ था। ठीक, इसी के साथ साथ ये कहाँ पर हुआ, बिटवीन 17 से 19 जनवरी के बीच में लद्दाख में। This census was organised by Himalayan project and department of wild life protection of Ladakh in collaboration with Ladakh biodiversity council. तो बेसिक भी याद रखेंगे कि जो ये एशियन वाटर बर्ड सेंसस है 2023 का, इसमें 52 एविएशन स्पीशीज़ को डिस्कवर किया गया है। ठीक, और चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आ जाते हैं former union law minister and veteran lawyer Shanti Bhushan has passed away. आप इनको पिक्चर में देख सकते हैं, शांति भूषण जी ये फॉर्मर मिनिस्टर ऑफ लॉ थे फ्रॉम 1977 टू 1979। ठीक, इनका जन्म बिजनौर में हुआ था जो कि वेस्टर्न उत्तर प्रदेश में एक डिस्ट्रिक्ट है। 1925 में जन्म हुआ था और 97 की एज में न्यू दिल्ली में इनका निधन हो गया है। He introduced forty fourth amendment act to the Indian constitution. ठीक, काफ़ी इंपॉर्टेंट याद रखेंगे। नेक्स्ट आ जाता है Indian coast guard day. Indian coast guard day आपका कब ऑब्जर्व किया जाता है? फर्स्ट फरवरी को हम ऑब्जर्व करते हैं इंडियन कोस्ट गार्ड डे। और इस साल 2023 में याद रखेंगे forty seventh raising day of Indian coast guard हमने ऑब्जर्व किया फर्स्ट फरवरी 2023 को। इसी के साथ साथ याद रखेंगे जो इंडियन कोस्ट गार्ड है ना, ये वर्ल्ड की fourth largest Indian coast guard रहेगा। इसमें अगर इंडिया की बात करें तो इंडिया के पास 158 शिप्स हैं in the Indian coast guard fleet and 70 aircraft रहेंगे इन देयर इन्वेंट्री। ठीक, फिर अगर इस डे की बात करें, this day was inaugurated by Morarji Desai जो former prime minister of India हैं, 19 अगस्त को इन 1978। चलिए अगर मैं बात करूं director general Indian coast guard की, वो कौन रहेंगे? वीरेंद्र सिंह पठानिया जी। हेडक्वार्टर रहेगा न्यू दिल्ली में।
नेक्स्ट आ जाते हैं आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर जगन मोहन रेड्डी। इन्होंने डिक्लेयर किया विशाखापट्टनम को as the new capital of Andhra Pradesh. And ये इनके द्वारा डिक्लेयर किया गया था during an international diplomatic alliance meeting, जो बेसिकली क्या है आपका एक कर्टेन रेजर इवेंट था ग्लोबल इन्वेस्टर समिट का न्यू दिल्ली में। और आंध्र प्रदेश के chief minister Y S Jagan Mohan Reddy के द्वारा ये बोला गया कि अब आंध्र प्रदेश की कैपिटल विशाखापट्टनम रहेगी। लेकिन इससे पहले याद रखेंगे 2019 में तीन कैपिटल डिक्लेयर की गई थी आंध्र प्रदेश के द्वारा। विशाखापट्टनम जो थी आपकी एग्जीक्यूटिव कैपिटल, अमरावती ये थी आपकी लेजिस्लेटिव कैपिटल, और कुरनूल ये थी आपकी जुडिशियल कैपिटल। और अब आंध्र विशाखापट्टनम को इनकी कैपिटल डिक्लेयर कर दिया गया है। गवर्नर कौन है यहाँ पे? बिस्वाभूषण हरिचंदन जी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं उत्तर प्रदेश की। उत्तर प्रदेश में हम जानते हैं यूपी ग्लोबल इन्वेस्टर समिट होगा, फरवरी मंथ में होगा, और कहाँ पर होगा? लखनऊ में होगा। ठीक, यूपी में ही हम जानते हैं स्पोर्ट्स सिटी बन रहा है, यूपी में ही आपकी फिल्म सिटी बन रही है, यूपी में ही आपका जेवर एयरपोर्ट आ रहा है, अयोध्या भी यहीं बन रहा है, अयोध्या मंदिर। ठीक, तो कमिंग बैक, यूपी के चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ के द्वारा अभी आरोहिणी इनिशिएटिव ट्रेनिंग प्रोग्राम को लॉन्च किया गया। ये किसका है? गर्ल्स के लिए। बेसिकली लॉन्च नहीं किया गया, आप इसको कैरी फॉरवर्ड कह सकते हैं, क्योंकि इस आरोहिणी इनिशिएटिव के अंडर 746 कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय जो यूपी में है, वहाँ पर गर्ल्स की सेफ्टी एंड सिक्योरिटी की यहाँ पे बात की जाएगी। उनको वेरियस एजुकेशंस प्रोवाइड की जाएंगी ताकि उनको अपने राइट्स के बारे में अवेयरनेस हो और वो एक आगे जाके एक एजुकेटेड पर्सन भी बन सके। तो बेसिकली क्या है, यहाँ पे जो वीमेंस की राइट्स हैं उनको रेज करने की बात की गई, उनको अपने अधिकार के बारे में बताने की बात की गई, उनकी सेफ्टी के ऊपर बात की जाएगी यहाँ पर। और जो मेन एम रहेगा ना वो क्या है, to make the daughters of under privilege sections capable and self reliant. अगर आरोही इनिशिएटिव ट्रेनिंग प्रोग्राम की मैं बात करूं तो इसको 2011 में ही लॉन्च कर दिया गया था as a girls empowerment and education programme के बेसिस पे। ठीक, काफ़ी इंपॉर्टेंट, इसको याद रखेंगे। फिर यूपी की बात करें तो चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ, और यहीं पर अभी कुशीनगर इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, कानपुर एयरपोर्ट, और हम बात कर रहे हैं जेवर एयरपोर्ट भी जल्दी चालू होने वाला है यहाँ पे। नेक्स्ट, नेक्स्ट आ जाता है, हम एक बात करेंगे फेस्टिवल की जो कि असम में ऑब्जर्व किया जाता है। असम की ट्राइब या फिर असम की कम्युनिटी टाई अहोम, ताई अहोम के द्वारा इसको ऑब्जर्व किया जाता है। और ये जो फेस्टिवल है ये बेसिकली क्या है, जो हमारे एंसेस्टर्स हैं उनको रिस्पेक्ट पे करने के लिए ये फेस्टिवल हम ऑब्जर्व करते हैं। फेस्टिवल का नाम है मीदाम मीफी। मीदाम मीफी एक फेस्टिवल है असम का, ताई अहोम कम्युनिटी के द्वारा ऑब्जर्व किया जाता है। एंड क्यों? To worship and pay respect to the ancestors. और ये न्यू दिल्ली में भी ऑब्जर्व किया गया था अक्रॉस असम, और 31 जनवरी को ये हम ऑब्जर्व करते हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट आ जाते हैं महाराष्ट्र की बात। महाराष्ट्र के द्वारा अभी रिसेंटली जय जय महाराष्ट्र माझा इस सॉन्ग को उनका state song, state song discover कर दिया गया है, डिक्लेयर कर दिया गया है। आई रिपीट, महाराष्ट्र ने जय जय महाराष्ट्र माझा सॉन्ग को अपना स्टेट सॉन्ग डिक्लेयर कर दिया है। ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट याद रखेंगे। चीफ मिनिस्टर कौन है महाराष्ट्र के? एकनाथ शिंदे। इन्होंने ही जय जय महाराष्ट्र माझा को जो कि बनाया गया है, पेन मतलब लिखा गया है राजा बाधे एंड संग बाय बालदीर कृष्णारो साबले, इनके द्वारा ये संग किया गया। और इस सॉन्ग को जिसको हम बोले हिंदी में माने तो ग्लोरी ए टू महाराष्ट्र, इंग्लिश में ग्लोरी टू महाराष्ट्र, इस सॉन्ग को रिसेंटली स्टेट सॉन्ग डिक्लेयर कर दिया गया है। ठीक, और इसको अडॉप्ट कब किया जाएगा कि फाइनलाइज 19 फरवरी 2023 को, जो कि बर्थ एनिवर्सरी होती है छत्रपति शिवाजी महाराज की, जो कि फाउंडर थे मराठा एम्पायर के। नेक्स्ट आ जाता है नागालैंड गवर्नमेंट। नागालैंड गवर्नमेंट ने पतंजलि फूड्स लिमिटेड के द्वारा अभी एक एमओयू साइन किया गया ताकि जो पाम ऑयल कल्टीवेशन है ना उसको किया जा सके। हम जानते हैं जो पाम ऑयल है इसकी डिमांड अभी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, लेकिन जो सप्लाई है वो कम है। तो बेसिकली हम कहें तो हम ये एक अच्छा अपॉर्चुनिटी है टू गेट इन्वेस्टेड एंड काफ़ी डिमांड है पाम ऑयल की, लेकिन इंटरनेशनल मार्केट से जो हमें पाम ऑयल मिलता था उसमें हमें रिडक्शन देखने को मिली है। तो इसीलिए नागालैंड गवर्नमेंट ने अभी पतंजलि फूड्स लिमिटेड के साथ एक टाई अप किया ताकि अपने पाम ऑयल कल्टीवेशन कर सके और इंडिया की डिमांड को पूरा किया जा सके। तो दोस्तों ये तो थे हमारे आज के करंट अफेयर्स। अब आ जाते हैं क्विक रिवीजन पे। First G twenty international financial architecture working group meeting कहाँ पे? चंडीगढ़ यूटी में हुई थी। ऑस्ट्राटेड एंड सीआईआई के बीच में भी एक एमओयू साइन किया technical vocational education and training courses के लिए। इनॉग्रल मीटिंग ऑफ आईसीईटी, ये इंडिया और यूएस के बीच में एक एम्बिशियस रोड मैप लॉन्च किया गया for defence and tech partnership. Exercise त्रि शिकारी प्रहार की बात करें तो नॉर्थ बंगाल में हुआ था और इंडियन एयरफोर्स की एक्सरसाइज पूर्वी आकाश ये आपकी नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में हुई थी। इंडिया ने इनवाइट किया थीम, इंडिया को इनवाइट किया गया as the theme country for the Madrid international book fair जो कि 2025 में होगा। आरबीआई ने पार्शली रिलैक्स कर दिया relaxations on SBM India till March दो हज़ार तेईस, पंद्रह मार्च 2023 तक। और यहीं पर वी रामचंद्रन जी को अपॉइंट किया गया as the advisory committee member of S I F L and S C F L. R B I के डिजिटल पेमेंट इंडेक्स की बात करें फॉर सितंबर 2022, ये इंक्रीज कर गया है टू 377.46। मोबिक्यूल ये इंडस्ट्री का पहला एसेट रिपोजेशन मॉड्यूल रहेगा for banks and N B F Cs. India and UK achievers honours 2023 के दौरान फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर मनमोहन सिंह को ऑनर किया गया with the life time achievement honour. DRDO ने डेवलप किया unfurlable antenna for space radar. Asian water bird census 2023 का हुआ जिसमें 52 एवियन स्पीशीज़ को ऑब्जर्व किया गया लद्दाख में। Former union minister and veteran lawyer Shanti Bhushan इनका निधन हो गया। इंडियन कोस्ट गार्ड डे 2023 का हम ऑब्जर्व करते हैं फर्स्ट फरवरी को और 2023 में फोर्टी सेवेंथ रेजिंग डे हमने ऑब्जर्व किया। फिर आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर जगन मोहन रेड्डी, इन्होंने विशाखापट्टनम को नया कैपिटल डिक्लेयर कर दिया है आंध्र प्रदेश का। फिर योगी ची आदित्यनाथ जो कि चीफ मिनिस्टर हैं यूपी के, इन्होंने आरोहिणी इनिशिएटिव ट्रेनिंग प्रोग्राम को लॉन्च किया गर्ल्स की सेफ्टी के लिए। मी दा मी फी ये फेस्टिवल है जो कि असम के द्वारा होस्ट किया जाता है, 31 जनवरी को हुआ था और रीज़न क्या था कि हमारे जो एंसेस्टर्स हैं उनको रिस्पेक्ट पे करने के लिए। महाराष्ट्र ने रिकॉग्नाइज किया जय जय महाराष्ट्र माझा को as the state song. Nagaland government and Patanjali foods limited, इन्होंने एक एमओयू साइन किया पाम ऑयल कल्टीवेशन के लिए। तो दोस्तों ये थे हमारा आज का सेशन। अब आ जाते हैं आपके होमवर्क पर। पहला, किस कंट्री ने इशू किया एक notice to Pakistan seeking modification of 1960 Indus water treaty. दूसरा, which city hosted the Shanghai Cooperation Organisation SCO film festival of 2023। तीसरा, which union ministry recently notified officials to act as a member of grievance appellate committees. चौथा, road transport and highways ministry announced to scrap all government vehicles older than how many years. पांचवा, निधि आपके निकट, ये एक आउटरीच प्रोग्राम है किस इंस्टीट्यूशन का। तो दोस्तों ये हैं पांच आपके होमवर्क क्वेश्चंस। आई होप आपको सेशन पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक कर दें एंड कमेंट करके ज़रूर बताएं आपके क्या व्यूज़ हैं। क्या आप चाहते हैं हम ऐसा सेशन फ्यूचर में कंटिन्यू रखें? अगर चाहते हैं कंटिन्यू रखें तो कमेंट करके ज़रूर बताइए। इसके अलावा आप मेरी और वीडियोस देखना चाहते हैं तो यूट्यूब बार में सर्च कीजिए current affairs by Vikas Rana and आपको मेरी मल्टीपल वीडियोस मिल जाएंगी जहां से आप अपनी प्रिपरेशन अच्छे से कर सकते हैं। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स, अगर आपको क्विज अटैम्प्ट करनी है तो आप क्विज अटैम्प्ट कर सकते हैं कैरियर्स क्लाउड मोबाइल एप्लीकेशन से, जो कि आप प्ले स्टोर से एज वेल हमारी वेबसाइट है वहाँ पे भी चेक कर सकते हैं। अपार्ट फ्रॉम दिस, ये जो क्विज हैं काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे आपकी प्रिपरेशन के लिए, जिसके लिए आपको एक कोर्स लेना पड़ेगा। वेरियस कोर्सेज हैं वो भी आप चेक कर सकते हैं। And I assure you guys कि जो हमारी ये कैरियर्स क्लाउड प्लेटफॉर्म है, it is a one stop solution for all your problems related to
current affairs. So that's all for the day friends. Thank you and have a nice day.
That's all for the day friends. ये हमारी वीडियो थी। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, आप टेलीग्राम चैनल पे जाके हमें फॉलो कर सकते हैं। एंड इसी के साथ साथ अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है या तो पेमेंट में या हमारे कोर्सेज के साथ, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं एट द नंबर 7677333862, या फिर आप हमारी मेल आईडी पे हमें मेल कर सकते हैं एंड आई मेक श्योर कि आपकी जो प्रॉब्लम है उसको जल्दी से जल्दी सॉल्व किया जाए। इसी के साथ साथ आप हमारे इंस्टाग्राम हैंडल affairscloud अंडरस्कोर ऑफिशियल को फॉलो कर सकते हैं। कोड और याद रखना वो है विकास 10। अगर आपको 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट चाहिए तो आप विकास 10 का कोड यूज कर सकते हैं। आपको क्रैक 10 के अलावा 10% का डिस्काउंट यहां पे मिलेगा। और इसी के साथ साथ अगर आपको कोई भी इश्यू आ रहा है हमारी एप्लीकेशन से रिलेटेड, वेबसाइट से रिलेटेड, या आपका कोर्स परचेज नहीं हो रहा, या आपका कोर्स परचेज हो गया, पैसे कट गए हैं, या कोई भी इशू आ रहा है, तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं एट द नंबर 9677333862, या फिर आप मेल कर सकते हैं support at the rate of affairscloud dot com पे। एंड आई मेक श्योर हमारा रिप्रेजेंटेटिव आपको जल्दी से जल्दी आपको रीच करेगा एंड आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करेगा। That's all for the day friends. I hope you enjoyed the session and you can follow us on the YouTube channel as well as apart from YouTube channel you can go and follow us at AffairsCloud Telegram channel. And if you have any queries related to the content or the of courses offered to you or the payment which you did on the application, you can contact us on the number provided, that is 7677333862. Apart from this friends, you can follow us on the Facebook as well as on Instagram handle, that is affairscloud underscore official. In the end friends, if you use a code that is VIKAS10, you will be getting an additional extra 10% discount by using this code VIKAS10. Also, if you have any problem regarding the course purchase, any problem regarding to our application, you can contact us on the mobile number, that is 9677333862. And if you want to mail us, you can also mail us on support at the rate of affairscloud dot com, and I assure you that our representative from us will be contacting you soon and resolving your issue.